नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों चैनल रणभूमी मैठ्स में दोस्तों आज मैं ट्रिग्नोमेट्री का टेबल का आपको बहुती जादू या जानने के लिए आपको एक चीज याद होना बहुत जरूरी है वो है sin theta की value तो देखें दोस्तों यह जो trigonometry में sin cos 10, cosec से cot है बिलकुल चुटकियों में आज मैं आपको सिखा दूँगा कि कैसे इसे याद रखेंगे तो देखें दोस्तों sin 0 degree में उसका मान होता है 0, sin 30 में इसका मान होता है 1 बटे में 2, sin 45 दिगरी में इसका मान होता है 1 बटे root 2 और sin 60 में इसका मान होता है root 3 by 2 और sin 90 में इसका मान होता है तो देखें दोस्तों यह जो पहली value है यह आपको याद होना चाहिए दोस्तों यह बहुत ही अच्छे से आपको याद होना चाहिए ये बस एक याद कर लो मेरे बच्चों बाकी देखो अभी सारा गर्दा उड़ा दूँगा आपको टेकनिक सिखा देता हूँ देखें दोस्तों साइन की वैल्यू अगर आपको याद है आप सबसे पहले लिख लिजिए उसके बाद क्या करिए कॉस जो होता है न दोस्तों वो साइन का वैल्यू का उल्टा होता है मतलब रिवर्स चलिए उल्टा वापी से लिख दिजिए यानि कॉस जीरो डिग्री में मान क्या होगा 90 वाला यानि 1 फिर देखें दोस्तों कॉस 30 डिगरी में मान क्या होगा रूट 3 बाई 2 उसके बाद कॉस 45 में क्या होगा तो देखें यह उल्टा लिक रहे तो यहाँ पर सेम से मिल गया इसले हो गया 1 बाई रूट 2 उसके बाद आजे ही दोस्तों कॉस 60 डिगरी में क्या होगा तो अब उल्टा लिक रहे तो अब हो जाएगा 1 बाई 2 और यहाँ पर दोस्तों कॉस 90 डिगरी में क्या होगा आखरी वाला यहां लिख दीजिए 0 तो देखें भईया साइन और कॉस की वैली आपको आगई प्लियर है तो साइन एक सिर्फ आपने याद रखा दोस्तों तो देखें कॉस बस उसका उल्टा है रिवर्स लिख दीजिए वैली आपको मिल जाएगी उसके बाद दोस्तों जैसा कि मैंने ट्रिग्नोमेटरी पर्ट वन में आपको बताया था कि 10 बराबर क्या होता है तो देखो बच्चो 10 थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटे कॉस थीटा यह फॉर्मूला मैंने आपको बताया था कि 10 थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटे कॉस थीटा यानि साइन अपन कॉस यानि कि इन दोनों को बस बटा कर दीजे भाग देदीजे जो आएगा वही 10 theta की value हो जाएगी तो 10 theta का value क्या होगा दोस्तों तो देखे 0 divided by 1 तो 0 में अगर आप 1 से divide करेंगे तो क्या होगा 0 ही ना आएगा तो इसे मैं यहाँ पर direct link देता हूँ 0 by 1 यानि के 0 clear है दोस्तों आ रहा है ना बात समझ में आनंद भी आएगा आपको घबलाईए नहीं दोस्तों तो 10 theta यह 0 हो गया अगर मैं इसको दोनों को divide करूं sign बटे cost तो देखे 2 2 कट जाएगा क्या बचेगा 1 बटे root 3 देखे value clear है अगर मैं इन दोनों को divide करूं say में तो देखे 10 45 का value हो जाएगा 1 अगर इन दोनों को divide करूं तो देखे 2 2 कट जाएगे तो क्या बचेगा केवल root 3 बचेगा अब मजे की चीज आ गई दोस्तों अब अगर मैं इन दोनों को divide करूं तो देखे मैं लिखूंगा एक बटे में 0 तो मेरे बच्चों एक चीज ये समझना कि एक बटे 0 यानि एक में 0 से भागा दो कभी भागा जाएगा आप देते जाएंगे मगर कभी सेस नहीं होगा अंत नहीं होगा इसलिए इसे हम क्या लिखते हैं दोस्तो अनन्त लिखते हैं क्या लिखते हैं अनन्त इंफाइनाइट या अंडिफाइंड या और परिभासित आ गई दोस्तो बात समझ में यह याद रखना तो यह और परिभासित कब होता है दोस् तो यहां तक देखिए, sign हमने याद किया, cause उसका उल्टा लिख दिया, 10 sign बटा cause कर दिया, काम खतम अब देखिए दोस्तो मजे की चीज, मैंने पहले वीडियों में बताया था कि sign का उल्टा क्या होता है cause यानि के दोस्तो sign theta बराबर क्या होता है, एक बटे में cause theta sign बराबर क्या होता है, एक बटे में cause theta, यानि sign का जो भी मान होगा, उसे एक बटा करके लिख दो, जो आएगा वो cause का मान हो जाएगा आगई दोस्तों बात समझ में clear है, तो अब देखो बच्चों, यहाँ पर causec में क्या आप लिखोगे, तो causec में क्या लिखोगे, sign के मान को एक बटा करके लिख देना तो यहाँ अगर 0 है, तो इसे में एक बटा 0 लिखूँगा, एक बटा 0 यानि फिर से 0 से भाग देंगे, यानि क्या हो जाएगा, अनन्त हो जाएगा, infinite हो जाएगा clear है दोस्तो, उसके बाद sign के मान को सिर्फ उल्टा कर दो, देखो भईया, एक बटा 2 है, तो उल्टा कर दो, तो क्या हो गया, 2 बटा 1, यानि 2 हो गया value अब यहाँ 45 में, sign 45 में मान है, 1 by root 2, उल्टा कर दो, तो हो जाएगा, root 2, clear है दोस्तो, उसके बाद देखिए, root 3 by 2 है, तो इसे उल्टा कर दो, लिख देंगे, हम 2 by root 3, clear है, अब अगर एक को मैं उल्टा करूँ, तो क्या होगा, दोस्तो, एक बटे, एक तो एक ही ना होग तो देखिए, cosec theta के भी value आपको मिल गई, आ रहा है न मज़ा दोस्तो, तो देखिए दोस्तो, बिल्कुल आसानी से समझेंगे, अब देखिए दोस्तो, cost का उल्टा क्या होता है, दोस्तो, sec theta होता है, यानि कि जो अभी आपने sign theta में, और cosec theta में किया, वही अब cost theta और sec theta मे हो जाएगा इसे अगर उल्टा कर दू दोस्तों तो क्या हो जाएगा रूट टू हो जाएगा एक बटा दो को अगर मैं उल्टा कर दू तो दो बटा एक यानि दो हो जाएगा अब मजे की चीज दोस्तों अब मजे देते जाईए आपका भाग कभी खतम नहीं होगा पृत्वी नश्ट होके दुबारा आ जाएगी मगर यह भाग आपका कभी खतम नहीं होगा इसलिए से हम अनंत के द्वारा दर्स आते हैं क्लियर है दोस्तों अब देखें साइन की भैल्यू हमने याद की कॉस को उल्टा लि कियेगा कॉर्ट तो कॉर्ट का वैल्यू टेन का उल्टा होगा तो यह देखो जीरो है तो जीरो को उल्टा करो तो एक बटा जीरो एक बटा जीरो यानि कि अनंत इन्फाइनाइट याद हो गया दोस्तों ऐसे भी आप कर सकते हैं या इसे आप बस उल्टा लिग दीजिए यानि कि जिस तरह से sign का मान आपने याद किया और cost को उसका उल्टा लिख दिया था, तो उसी प्रकार 10 के मान में क्या करिए, 10 के मान को याद करके, cot के मान को उल्टा लिख दिजिए, मगर वो भी मैंने आपसे वीडियो में शुरू में वादा किया था न, कि सिर्फ sign की value याद रखे, बाकी में आपको कुछ भी याद करने नहीं दूँगा, तो देखें दोस्तों मैं चलिए बिना याद कि यही बनाता हूँ, 10 का value 0 है, तो एक बटा 0 यानि infinite, इसका उल्टा कर दिजिए, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, root 3 हो जाएगा, 0 हो जाएगा, क्यूंकि देखें 10 में क्या है, अनन्त है, तो अनन्त को अगर मैं उल्टा लिखू, देखें मैं यहाँ side में लिखता हूँ, अनन्त है infinite का मतलब होता 1 बटा 0, अगर आप अगर इसे उल्टा करेंगे, तो क्या होगा, 0 बटे 1, तो 0 बटे 1, यानि 0 हो जाएगा, clear है दोस्तों, तो यहाँ value आपकी आजाएगी 0, तो देखें दोस्तों, मजाक मजाक में हमने पूरे sine, cos, 10, cos, 6, cot की सारी value निकाल ली दोस्तों, बस 5 मिनिट में, तो सोचिए ज़रा, अगर आप सिफ sign की value याद कर लें, और उसे cos को उल्टा लिख ले, 10 को क्या करे, sign upon cos कर दें, cos को क्या करे, sign का उल्टा, sec को क्या करे, cos का उल्टा, और cot को क्या करे, 10 का उल्टा, तो देखिए सारी value याद हो गई, अब देखी दोस्तों बनाते बनाते ही आपको ऐसे ही याद हो जाएंगी तो दोस्तों ये एक छोटा सा वीडियो था मेरा छोटा सा प्रयास था इसे अच्छे से देखना समझना सारा का सारा डाउट क्लियर हो जाएगा मिलते हैं आगले वीडियो में ने टॉपिक ने लॉजिक के साथ अब तक के लिए जै हिन जै भारत